नमस्ते दोस्तों, जोहार। आप सभी का Abhishek Chakraborty यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आप लोगों के डिमांड को देखते हुए आज मैंने class 12th के पॉलिटिकल साइंस के यानी फर्स्ट टर्म के ऑब्जेक्टिव एग्जाम के लिए ऑल इन वन वाली सीरीज लेकर आया हूं। दोस्तों तय मानिए कल के एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चंस यहीं से देखने को मिलेंगे। अगर आप लोग चैनल पर नए आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे की वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल पाए। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी के आज वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए दोस्तों, आज साथ में सारे क्वेश्चंस देखते हैं, रिवीजन करते हैं। आपका ये रिवीजन चैप्टर है, ठीक है, एक भी क्वेश्चन आपका छूटने वाला नहीं है। अगर आपने मेरा सेट वन और सेट टू नहीं देखा तो प्लीज इस वीडियो के बाद आप सेट वन और सेट टू को देख लीजिएगा, एक भी प्रश्न आपका एग्जाम में छूटने वाला नहीं है। तय मानिए दोस्तों, आप लोगों का बहुत अच्छा एग्जाम जाने वाला है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन वन को देखते हैं क्या पूछा गया है। परमाणु अप्रसार संधि पर किस देश ने हस्ताक्षर नहीं किया? यह मैंने पहले भी करवाया था। किसने दोस्तों? भारत ने। किसने? भारत ने हस्ताक्षर नहीं किया था, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर टू की ओर बढ़ते, क्या पूछा गया? अप्रैल 1949 में कौन सा सैनिक संगठन बनाया गया था? नाटो बनाया गया था दोस्तों, NATO, N A T O, North Atlantic Treaty Organization, ठीक है। जब नाटो की स्थापना हुई थी दोस्तों तो कितने देश शामिल थे? बारह देश शामिल थे, यह भी याद रखिएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर बढ़ते, क्या पूछा गया? क्यूबा मिसाइल संकट किस वर्ष हुआ था? क्यूबा मिसाइल संकट दोस्तों उन्नीस सौ बासठ में हुआ था, ठीक है। दो दो राष्ट्रपति का नाम याद रखिएगा, एक अमेरिकी राष्ट्रपति कैनेडी और एक सोवियत संघ के राष्ट्रपति का नाम क्या था दोस्तों? निकिता क्रुश्चेव, याद रखिएगा। इन दोनों के बीच टकरार था ये क्यूबा का मिसाइल संकट, याद रखिएगा। कब हुआ था? उन्नीस सौ बासठ में, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर की ओर देखते हैं क्या पूछा गया। सोवियत संघ ने कौन सा सैनिक गुट बनाया? सोवियत संघ ने कौन सा सैनिक गुट बनाया था दोस्तों? वार्सा संधि, जिसे वार्सा पैक्ट के नाम से भी जाना जाता है, याद रखिएगा। वार्सा संधि जिसको वार्सा पैक्ट के नाम से भी जाना जाता है, कब बनाया गया था दोस्तों? 1955 में। कब? 1955 में। और नाटो उन्नीस सौ उनचास में, ठीक है, वो संयुक्त राज्य अमेरिका बनाया था। ये सोवियत संघ ने क्या बनाया था? वार्सा संधि, याद रखिएगा। एक ना एक क्वेश्चन आपको जरूर देखने को मिलेगी, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर बढ़ते, क्या पूछा गया? प्रथम विश्व युद्ध कब से कब तक चला था या कब से कब तक हुआ था? फर्स्ट वर्ल्ड वॉर पूछा है दोस्तों। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर कब से कब तक चला था दोस्तों? 1914 टू 1918, यानी 1914 से 1918 तक, याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर बढ़ते, क्या पूछा गया? द्वितीय विश्व युद्ध कब से कब तक हुआ था दोस्तों? द्वितीय विश्व युद्ध यानी सेकंड वर्ल्ड वॉर कब से कब तक चला था दोस्तों? उन्नीस सौ उनचालीस से 1945 तक, 1939 टू 1945, ठीक है, याद रखिएगा। यही 1945 से क्या स्टार्ट हो गया दोस्तों? शीत युद्ध। क्या स्टार्ट हो गया? कोल्ड वार, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। अगर पूछेगा शीत युद्ध की शुरुआत कब हुई थी? 1945 में या फिर द्वितीय विश्व युद्ध के बाद। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या पूछा गया है? तनाव शैथिल्य का दौर किस वर्ष के बाद शुरू हुआ? तनाव शैथिल्य का दौर किस वर्ष के बाद शुरू हुआ दोस्तों? 1970 के बाद, याद रखिएगा 1970 के बाद, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, फटाफट देखते हैं क्या पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर एट में पहला गुटनिरपेक्ष शिखर सम्मेलन कब और कहां हुआ?
क्या, क्या पूछा गया है? कब और कहां हुआ था दोस्तों? हुआ था 1961 में और कहां हुआ था दोस्तों? बेलग्रेड में। याद रखिएगा, पहला गुटनिरपेक्ष शिखर सम्मेलन कब हुआ था? 1961 में हुआ था। कहां हुआ था? बेलग्रेड में हुआ था, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 9 की ओर बढ़ते, क्या पूछा गया? पूंजीवादी या उदारवादी लोकतंत्र गुट का नेतृत्व कौन कर रहा था? क्या पूछा गया? पूंजीवादी, जिसे उदारवादी भी कहते हैं, इस गुट का नेतृत्व कौन कर रहा था दोस्तों? संयुक्त राज्य अमेरिका। याद रखिएगा, संयुक्त राज्य अमेरिका पूंजीवादी या उदारवादी लोकतंत्र गुट का नेतृत्व कर रहा था। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 10 की ओर बढ़ते, क्या पूछा गया? समाजवादी या साम्यवादी गुट का नेतृत्व कौन कर रहा था दोस्तों? सौ से समाजवादी, सौ से सोवियत संघ। याद रखिएगा, कौन कर रहा था? सोवियत संघ कर रहा था, ठीक है। क्या कर रहा था? समाजवादी या साम्यवादी गुट का नेतृत्व। और पूंजीवादी या उदारवादी गुट का नेतृत्व कौन कर रहा था? संयुक्त राज्य अमेरिका, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 11 की ओर बढ़ते, क्या पूछा गया? शीत युद्ध कब शुरू हुआ और इसका अंत कब हुआ? यानी शीत युद्ध की शुरुआत कब हुई थी और शीत युद्ध का अंत कब हुआ था, यह पूछा गया। तो शुरुआत दोस्तों 1945 में हुई थी। कब? 1945 में। अगर 1945 ना रहे तो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद शुरू हुई थी, याद रखिएगा, ठीक है। और शीत युद्ध का अंत कब हुआ दोस्तों? 1991 में। इसी दिन क्या हुआ दोस्तों? सोवियत संघ का भी अंत हो गया, यानी शीत युद्ध का भी अंत हो गया। सोवियत संघ का अंत हो गया, शीत युद्ध का अंत हो गया, याद रखिएगा। कब हुआ? 1991 को, याद रखिएगा, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 12 को देख लेते हैं, क्या पूछा गया? गुट निरपेक्षता की नींव रखने में किस भारतीय नेता का प्रमुख योगदान था? किसका था दोस्तों? पंडित जवाहरलाल नेहरू का। शीत, शीत युद्ध में दोस्तों याद रखिएगा दो गुट में बट गया था। क्या? दो गुट, एक पूंजीवादी और दूसरा साम्यवादी। पूंजीवादी का नेतृत्व कौन कर रहा था? संयुक्त राज्य अमेरिका। वहीं साम्यवादी का नेतृत्व कौन कर रहा था दोस्तों? सोवियत संघ। यही दो गुटों में बट गया था। इसी बीच आया गुट निरपेक्ष। याद रखिएगा, गुट निरपेक्ष का अर्थ क्या होता है दोस्तों? किसी भी गुट में शामिल नहीं होना। याद रखिएगा गुट निरपेक्ष और ये जो पंडित जवाहरलाल नेहरू है ये दोनों पर्यायवाची है, ठीक है। याद रखिएगा दोनों पर्यायवाची है। भारत किसी भी गुट में शामिल होना नहीं चाहता था, किसी गुट का पिछलग्गू बनना नहीं चाहता था, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 13 की ओर बढ़ते, क्या पूछा गया? जी सेवेंटी सेवन का आशय दुनिया के किन देशों से है? जी सेवेंटी सेवन का आशय दोस्तों किससे है दोस्तों? विकासशील देशों से, याद रखिएगा विकासशील देश का, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 14 की ओर बढ़ते, क्या पूछा गया? 1917 में रूस में समाजवादी राज्य की स्थापना किसने की? 1917 में रूस में समाजवादी राज्य की स्थापना किसने की दोस्तों? लेनिन ने। किसने? लेनिन ने। यह भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 15 की ओर। क्या पूछा गया? सोवियत संघ के अंतिम राष्ट्रपति कौन थे? सोवियत संघ के अंतिम राष्ट्रपति कौन थे दोस्तों? मिखाइल गोर्बाचेव, याद है ना, मिखाइल गोर्बाचेव, ठीक है। इन्हीं के समय शीत युद्ध का अंत हुआ और शीत युद्ध का अंत का कारण यही बने, इन्हीं पर आरोप लगा सोवियत संघ के विघटन का, ठीक है। सोवियत संघ के पतन का आरोप इन्हीं के ऊपर लगा।
ये दो को विचारधारा लेके आए थे ना, याद रखिएगा, ग्लासनोस्त और पेरेस्ट्रोइका का मंत्र इन्हीं ने दिया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 16 की ओर बढ़ते हैं, क्या पूछा गया? सोवियत संघ के विभाजन के बाद रूस का प्रथम निर्वाचित राष्ट्रपति कौन था? देखिए सोवियत संघ तो खत्म हो गया, लेकिन रूस तो रहा ना दोस्तों। तो सोवियत संघ का अंतिम राष्ट्रपति था मिखाइल गोर्बाचेव, ठीक है, याद रखिएगा। लेकिन सोवियत संघ खत्म हो जाने के बाद रूस आया और रूस का प्रथम निर्वाचित राष्ट्रपति कौन बना दोस्तों? बोरिस येल्तसिन, याद रखिएगा। रूस का प्रथम निर्वाचित राष्ट्रपति कौन बना? बोरिस येल्तसिन, याद रखिएगा, ठीक है। और मिखाइल गोर्बाचेव दोस्तों सोवियत संघ का था, खाली रूस का नहीं, पूरा ग्रुप का, सोवियत यूनियन का, ठीक है, याद रखिएगा। लेकिन यहां पर पूछा जाएगा कि प्रथम निर्वाचित कहां का? रूस का प्रथम निर्वाचित राष्ट्रपति कौन था? तो बोरिस येल्तसिन, याद रखिएगा। इसमें कोई तरह का डाउट मत रखिएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 17 की ओर बढ़ते हैं, क्या पूछा गया? जर्मनी का एकीकरण कब हुआ था? जर्मनी का एकीकरण कब हुआ था दोस्तों? 1990 में, याद रखिएगा, 1990 में जर्मनी का एकीकरण हुआ था, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 18 की ओर बढ़ते, क्या पूछा गया? बर्लिन की दीवार किस वर्ष खड़ी की गई थी? बर्लिन की दीवार किस वर्ष खड़ी की गई थी दोस्तों? 1961 में, याद रखिएगा, कब? 1961 में, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 19 की ओर बढ़ते, क्या पूछा गया? बर्लिन की दीवार किस वर्ष गिराई गई थी? खड़ी की गई थी, यह भी इंपॉर्टेंट है, और गिराई गई थी, यह भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। खड़ी की गई थी 1961 में और गिराई गई थी 9 नवंबर 1989 को, ठीक है, याद रखिएगा, 9 नवंबर 1989 को गिराई गई थी और 1961 में इसको खड़ी की गई थी। ये दोनों याद करके चलिएगा, हमको लगता है एक ना एक आ जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 20 की ओर बढ़ते, क्या पूछा गया? शॉक थेरेपी को कब अपनाया गया? शॉक थेरेपी को कब अपनाया गया? 1990 में, ठीक है। चलिए आप लोगों के लिए क्वेश्चन है, शॉक थेरेपी का क्या अर्थ है, ठीक है, बताइएगा शॉक थेरेपी का क्या अर्थ है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 21 की ओर बढ़ते हैं, क्या पूछा गया? किस देश ने नाटो में अमेरिकी नेतृत्व का विरोध किया था? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। किस देश ने नाटो में अमेरिकी नेतृत्व का विरोध किया था दोस्तों? फ्रांस ने। किसने? फ्रांस ने। यह भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 22 की ओर बढ़ते, क्या पूछा गया? बोल्शेविक क्रांति कहां हुई थी? बोल्शेविक क्रांति कहां हुई थी दोस्तों? रूस में, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 23 की ओर बढ़ते, क्या पूछा गया? गुट निरपेक्षता का अर्थ क्या है? मैंने थोड़ी देर पहले बताया था, गुट निरपेक्ष का अर्थ होता है किसी भी गुट में शामिल नहीं होना, किसी भी गुट में शामिल नहीं होना, ठीक है। भारत किसी भी गुट में शामिल नहीं हुआ था, यानी गुट निरपेक्ष था, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 24 की ओर बढ़ते, क्या पूछा गया है? पश्चिमी गठबंधन का नेतृत्व किसने किया? पश्चिमी गठबंधन, ये भी इंपॉर्टेंट है, एक तरह से पूछेगा आपको पश्चिमी गठबंधन, एक तरह से पूछेगा पूर्वी गठबंधन, दोनों का नेतृत्व याद कर लीजिएगा, एक क्वेश्चन आपको देखने को जरूर मिलेगा, ठीक है। चलिए पश्चिमी गठबंधन का नेतृत्व कौन किया था दोस्तों? संयुक्त राज्य अमेरिका। किसने किया था? संयुक्त राज्य अमेरिका। और पूर्वी गठबंधन का नेतृत्व किसने किया था? पूर्वी गठबंधन का नेतृत्व किसने किया था दोस्तों?
सोवियत संघ ने। याद रखिएगा। देखिए क्वेश्चन नंबर 25 में वही क्वेश्चन पूछा गया, पूर्वी गठबंधन का नेतृत्व किसने किया था? सोवियत संघ ने, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 26 की ओर देखते हैं क्या पूछा गया। विश्व को इंटरनेट की सुविधा किस देश की देन है? विश्व को इंटरनेट की सुविधा किस देश की देन है दोस्तों? संयुक्त राज्य अमेरिका की देन है। क्या? संयुक्त राज्य अमेरिका की देन है, ठीक है। क्या? इंटरनेट, ठीक है, इंटरनेट की सुविधा विश्व में कौन प्रदान किया दोस्तों? संयुक्त राज्य अमेरिका। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और प्रीवियस ईयर पूछा हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 27 की ओर देखते हैं क्या पूछा गया है। सोवियत संघ के विघटन के बाद कौन सा देश एक महाशक्ति के रूप में उभरा? देखिए जब शीत युद्ध चल रहा था पूरी विश्व में दो महाशक्ति थी, एक संयुक्त राज्य अमेरिका और दूसरा सोवियत संघ। 1991 में सोवियत संघ का पतन हो गया, यानी शीत युद्ध का खत्म हो गया दोस्तों, और एक महाशक्ति बचा कौन? वो संयुक्त राज्य अमेरिका। याद रखिएगा पूरी दुनिया में एकमात्र महाशक्ति के रूप में कौन बचा? संयुक्त राज्य अमेरिका। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 28 को देख लेते हैं क्या पूछा गया। एक ध्रुवीयता की स्थिति किस देश की शक्ति का परिचायक है? मैंने अभी बताया कि जब शीत युद्ध चल रहा था तो दो महाशक्ति था, एक संयुक्त राज्य अमेरिका और दूसरा सोवियत संघ। लेकिन 1991 में सोवियत संघ का पतन भी हो गया और शीत युद्ध का अंत भी हो गया और एकमात्र महाशक्ति के रूप में कौन उभरा दोस्तों? संयुक्त राज्य अमेरिका। एक ध्रुवीयता की स्थिति इसी देश का परिचायक है दोस्तों, इसी देश का शक्ति का परिचायक है, यानी संयुक्त राज्य America is the correct answer दोस्तों, याद में रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 29 की ओर बढ़ते हैं, क्या पूछा गया देख लेते हैं, ठीक है। चलिए 29 में देखें क्या पूछा गया। किस अमेरिकी राष्ट्रपति ने नई विश्व व्यवस्था का चित्र प्रस्तुत किया? जब अमेरिका एकमात्र महाशक्ति बना तो अमेरिकी राष्ट्रपति वो कौन सा अमेरिका राष्ट्रपति था जिन्होंने बताया नई विश्व व्यवस्था का संज्ञा दिया दोस्तों? नई विश्व व्यवस्था का चित्र प्रस्तुत किया किसने दोस्तों? जॉर्ज बुश ने। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, जॉर्ज बुश, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर तीस की ओर बढ़ते, क्या पूछा गया? कुवैत पर किस राज्य ने अवैध कब्जा कर लिया था? कुवैत पर किस राज्य ने दोस्तों अवैध कब्जा किया था? इराक ने, ठीक है, याद रखिएगा, इराक ने कुवैत पर अवैध कब्जा कर लिया था, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी वन की ओर बढ़ते, क्या पूछा गया? कुवैत को किस देश के अवैध चुंगल से मुक्त कराया गया? कुवैत को किस देश के अवैध चुंगल से मुक्त कराया गया दोस्तों? इराक से, ठीक है, इराक ने कब्जा किया था कुवैत में, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया क्वेश्चन नंबर 32 में। द्वितीय विश्व युद्ध यानी अगस्त 1945 ईस्वी में, कब? अगस्त 1945 ईस्वी में किस देश ने जापान के दो शहरों हिरोशिमा और नागासाकी पर परमाणु बम गिराए? याद रखिएगा दोस्तों, संयुक्त राज्य अमेरिका ने कहां गिराया था? जापान के दो शहरों में, एक हिरोशिमा में और दूसरा नागासाकी में, ठीक है। दोनों बम का नाम बताइएगा दोस्तों, आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इन दो जगहों पर जो बम गिरा था उनका नाम क्या है, आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, ठीक है।
चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 33 को देख लेते हैं, क्या पूछा गया। 1996 ईस्वी में तालिबान ने किस देश में अपना शासन स्थापित कर लिया था? किस देश में दोस्तों? अफगानिस्तान में, याद रखिएगा Afghanistan is the correct answer, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 34 की ओर देखते हैं, क्या पूछा गया। ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म किससे संबंधित था? ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म किससे संबंधित था दोस्तों? प्रथम खाड़ी युद्ध से। किससे? प्रथम खाड़ी युद्ध से, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 35 को देख लेते हैं, क्या पूछा गया। अमेरिका के वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर आतंकवादियों का हमला कब हुआ था दोस्तों? 11 सितंबर 2001 को। कब? 11 सितंबर 2001 को। इसको 9/11 की घटना भी कहा जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 36 की ओर क्या पूछा गया है। दक्षिण एशिया के सबसे बड़े देश का नाम। दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा देश का नाम बताइए दोस्तों, कौन हो जाएगा? भारत। दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा देश भारत है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 37 की ओर बढ़ते हैं, क्या पूछा गया है। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। ये स्थापना देखने को जरूर मिलेगा, ठीक है, स्थापना भर भर के आएगा, ठीक है, और उसका हेडक्वार्टर यानी मुख्यालय देखने को जरूर मिलेगा, ठीक है। दोनों याद करके जाइएगा, स्थापना भी याद कर लीजिएगा, उसका मुख्यालय कहाँ है ये भी याद कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई? कब हुई थी दोस्तों? 24 अक्टूबर 1945 को, 24 अक्टूबर 1945 को, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए दूसरा क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन 38 में देखते हैं, विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब हुई? विश्व व्यापार संगठन यानी WTO, world trade organisation की स्थापना कब हुई थी? 1 जनवरी 1995, 1 जनवरी 1995 को, याद रखिएगा, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 39 में देखते हैं क्या पूछा गया, अंतरराष्ट्रीय न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? पहला क्वेश्चन आप लोग से पूछा संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब कब हुई थी। दूसरा पूछा गया विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब हुई थी। अब ये क्वेश्चन नंबर 39 में क्या पूछा जा रहा है, अंतरराष्ट्रीय न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? याद रखिएगा दोस्तों, कब हुई थी? 3 अप्रैल 1946 को। कब? 3 अप्रैल 1946 को इसकी स्थापना हुई थी। कहां दोस्तों? हेग, जो नीदरलैंड में, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 40 की ओर बढ़ते, क्या पूछा गया, यूरोपीय संघ की स्थापना कब हुई थी? यह भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यूरोपीय संघ की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? 1 नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे को। कब? 1 नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे को इसकी स्थापना हुई थी। कहां हुई थी? मास्ट्रिच, जो नीदरलैंड में है, और इसका जो मुख्यालय यानी हेडक्वार्टर है वो ब्रुसेल्स में है, जो बेल्जियम में, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 41 की ओर देखते हैं, क्या पूछा गया, सार्क यानी दक्षेस की स्थापना कब की गई थी? देख रहे हैं ना कितना स्थापना पूछा गया, सारा स्थापना आज मैं इस सीरीज में दे दिया हूं, बस आप लोग याद कर लीजिएगा और सारा का सारा का मुख्यालय यानी हेडक्वार्टर भी याद कर लीजिएगा। देखिएगा आपका एक भी प्रश्न छूटने वाला नहीं है, कंफर्म है दोस्तों, आएगा, ठीक है, याद कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 41 में क्या पूछा गया, सार्क यानी दक्षेस की स्थापना कब की गई? कब की गई थी दोस्तों? 8 दिसंबर 1985 को। कब? 8 दिसंबर उन्नीस को की गई थी, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 42 की ओर बढ़ते, क्या पूछा गया? आसियान की स्थापना कब हुई थी? आ गया दूसरा क्वेश्चन, आसियान की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? 1967 में। देखें ना, सारा स्थापना आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड कर दे रहा हूं, बस आप लोग याद कर लीजिएगा। और एक भी स्थापना आए क्वेश्चन में तो एक भी छूटना नहीं चाहिएगा, ये वादा कीजिए हमसे, ठीक है दोस्तों। एक भी स्थापना आए, एक भी मुख्यालय यानी हेडक्वार्टर आए तो आप लोग एक भी प्रश्न का गलत जवाब देकर नहीं आइएगा, वीडियो को बार बार देखिएगा, याद कर लीजिएगा, ठीक है। एक भी प्रश्न आप लोग का छूटना नहीं चाहिए, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 43 देख लेते हैं, क्या पूछा गया? खुले द्वार की नीति यानी ओपन डोर की नीति किस देश ने अपनाया था दोस्तों? चीन ने। किसने अपनाया था? चीन ने, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 44 की ओर बढ़ते हैं, क्या पूछा गया? यूरोपीय संघ की मुद्रा क्या है दोस्तों? यूरोपीय संघ की मुद्रा का नाम क्या था दोस्तों? यूरो, याद रखिएगा यूरो, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 45 देख लेते हैं, क्या पूछा गया? साम्यवादी चीन का उदय कब हुआ? साम्यवादी चीन का उदय कब हुआ दोस्तों? 1949 में, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 46 देख लेते हैं, क्या पूछा गया? माओ को किस देश का शासक था? माओ किस देश का शासक था दोस्तों? माओ चाओ, याद आ रहा है ना, माओ चाओ चीन से रिलेटेड लग रहा है ना, तो माओ यानी चाओ यानी चीन का, ठीक है। माओ किस देश का शासक था दोस्तों? चीन का था, ठीक है, याद रखिएगा, माओ चाओ चामिन, याद रखिएगा चीन का, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए क्वेश्चन नंबर 47, कौन सा वर्ष भारत चीन मित्रता वर्ष के रूप में मनाया गया? 2006 में। कब दोस्तों? 2006 को मनाया गया भारत चीन मित्रता दिवस, ठीक है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्या पूछा गया क्वेश्चन नंबर 48 में देख लेते हैं, ठीक है। उन्नीस में अपनी स्थापना के समय यूरोपीय संघ का नाम क्या था? ठीक है, उन्नीस में अपनी स्थापना के समय यूरोपीय संघ का नाम क्या था दोस्तों? यूरोप का आर्थिक समुदाय। क्या था? यूरोप का आर्थिक समुदाय, जो बाद में क्या नाम दिया गया? यूरोपीय संघ, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 49 की ओर बढ़ते हैं, क्या पूछा गया? भारत और चीन के बीच पंचशील समझौता कब हुआ था? भारत और चीन के बीच पंचशील यानी पांच सिद्धांतों पर ये समझौता हुआ था दोस्तों, याद रखिएगा। ये कब हुआ था? उन्नीस सौ चौवन में। कब हुआ था? उन्नीस सौ चौवन में। और भारत ने पंचशील का उल्लंघन करके भारत और चीन के बीच में एक युद्ध भी हुआ, जो कब हुआ दोस्तों? उन्नीस सौ बासठ में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वही पूछा गया क्वेश्चन नंबर 50 में, क्या पूछा गया? भारत और चीन के बीच युद्ध कब हुआ था दोस्तों? उन्नीस सौ बासठ में। कब हुआ था? उन्नीस सौ बासठ में। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 51 में देखते हैं क्या पूछा गया। विश्व मानवाधिकार दिवस यानी वर्ल्ड ह्यूमन राइट्स डे कब मनाया जाता है दोस्तों? 10 दिसंबर को प्रत्येक वर्ष, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 52 देख लेते हैं क्या पूछा गया है। सुरक्षा परिषद में कितने सदस्यों को वीटो शक्ति प्राप्त है? कितने सदस्यों को दोस्तों? पांच सदस्यों को, जो अस्थाई है। क्या है? जो अस्थाई यानी परमानेंट है, ठीक है। देखिए सुरक्षा परिषद में दो टाइप के सदस्य देखने को मिलते हैं, एक अस्थाई और दूसरा अस्थाई, ठीक है। अस्थाई पांच है, कितने हैं अस्थाई सदस्य की संख्या? पांच, और अस्थाई कितने हैं दोस्तों? दस। याद रखिएगा, एक ना एक क्वेश्चन यहां से बन जाएंगे कि बताइए सुरक्षा परिषद में कितने अस्थाई सदस्य है? पांच है, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन क्या बनेगा, कि बताइए सुरक्षा परिषद में कितने अस्थायी सदस्य? 10। और यह भी ऑप्शन में आ सकता है कि बताइए इनमें से कौन सा देश अस्थायी सदस्य है सुरक्षा परिषद का, इसलिए आप लोग पांचों अस्थायी सदस्य देशों के नाम याद कर लीजिएगा, ठीक है, एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 53 की ओर बढ़ते हैं। क्या पूछा गया? अंतरराष्ट्रीय न्यायालय में कितने न्यायाधीश होते हैं? अंतरराष्ट्रीय न्यायालय में कितने न्यायाधीश होते हैं दोस्तों? 15 न्यायाधीश, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 53 बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 54 की ओर। क्या पूछा गया? अंतरराष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ है? यहां से आप लोग का मुख्यालय का सीरीज शुरू, ठीक है, मुख्यालय यानी हेडक्वार्टर, ठीक है। अब यहां से हेडक्वार्टर शुरू, एक भी हेडक्वार्टर मत छोड़िएगा, एक भी मुख्यालय मत छोड़िएगा, एक भी सचिवालय मत छोड़िएगा, ठीक है। क्वेश्चन घुमा का है, आप लोग घुमा दीजिएगा, ठीक है। स्थापना और मुख्यालय भर भर के करके जाइएगा कि इनकी स्थापना कब हुई, इनका मुख्यालय यानी हेडक्वार्टर कहां है, एकदम प्रश्न देखने को मिलेगा। लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद आपका एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा, मैं दावे के साथ बोल सकता हूं, ठीक है दोस्तों। बस बशर्ते आप लोग याद करके जाइएगा और इस वीडियो को बार बार देखिएगा, समझिएगा और याद कीजिएगा, एक भी प्रश्न इसके बाहर आने वाले नहीं है, मोस्टली क्वेश्चंस भिड़ जाएंगे दोस्तों। बस ये वीडियो और मैं मेरा द्वारा छोड़ा गया सेट 1 और सेट 2, ये दोनों भी कर लीजिएगा। सेट 1 और सेट 2 में मैंने डिटेल में बताया है बहुत सारे क्वेश्चंस। ऐसे तो सेट 1 में 40 क्वेश्चन है, लेकिन मैंने समझा कर उसमें भी 60 क्वेश्चन दिया है और सेट 2 में भी 60 क्वेश्चन, ठीक है। उधर का 60, सेट 2 का 60 और आज का 60 क्वेश्चंस आप लोगों को एग्जाम में बहुत हेल्पफुल साबित कराएंगे दोस्तों। याद रखिए, एक भी क्वेश्चन आपका छूटने वाला नहीं है। खाली ये सब रिविजन करते जाइए। और ये जो टर्म 2 का एग्जाम होने वाला है दोस्तों, और जो आप लोगों का सब्जेक्टिव टाइप का होगा, तो दोस्तों उसका भी मैंने 25 क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट 2 मार्क्स के दे दिए हैं, ठीक है। बस बचा हुआ आप लोगों का 3 मार्क्स और 5 मार्क्स वाला, ठीक है, उसका आप लोग तैयारी चालू कीजिए, ठीक है। 2-4 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोग कमेंट बताइएगा, अगर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहिए तो मैं आप लोगों को बता दूंगा, एक भी प्रश्न उसके भी नहीं छूटेंगे, ठीक है। जैसे हरित क्रांति करके जाइएगा, ठीक है, श्वेत क्रांति करके जाइएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। के कामराज योजना करके जाइएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं बता दूंगा, ठीक है। चलिए वीडियो में बने रहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। क्या पूछा गया? अंतरराष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहां है? क्वेश्चन 54 में क्या पूछा गया? अंतरराष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहां है? हेग में। कहां? हेग। हेग कहां है दोस्तों? नीदरलैंड में, याद रखिएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 55 की ओर बढ़ते हैं। क्या पूछा गया? संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहां है? संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहां है दोस्तों? न्यूयॉर्क। कहां? न्यूयॉर्क, जो अमेरिका में है, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 56 की ओर बढ़ते हैं। क्या पूछा गया? विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहां है? कहां है दोस्तों? जेनेवा में। कहां? जेनेवा में, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 57 देख लेते हैं। क्या पूछा गया? यूरोपीय संघ का मुख्यालय कहां है? कहां है दोस्तों? ब्रुसेल्स, जो बेल्जियम में है। कहां है? बेल्जियम में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 58 देखते हैं दोस्तों, क्या पूछा गया? सार्क यानी दक्षेस, सार्क यानी दक्षेस का मुख्यालय कहां है दोस्तों? काठमांडू में। कहां है दोस्तों? काठमांडू में, याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 59 की ओर बढ़ते हैं। आसियान का मुख्यालय कहां है? जकार्ता। कहां है दोस्तों? जकार्ता, जो इंडोनेशिया में, ठीक है। आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, नाटो का मुख्यालय कहां है? नाटो का मुख्यालय भी दोस्तों ब्रुसेल्स में है, जो बेल्जियम में, ठीक है। देखिए यूरोपीय संघ और नाटो का मुख्यालय एक ही जगह है, ब्रुसेल्स यानी बेल्जियम में। दिमाग में याद रखिएगा, एक भी प्रश्न आपका छूटने वाला नहीं है। बशर्ते इस वीडियो के बाद आप सेट वन और सेट टू को रिवीजन कर लीजिएगा, ठीक है। सेट वन और सेट टू को रिवीजन कर लीजिएगा, बहुत हेल्पफुल साबित होगी, एक भी प्रश्न आपका छूटने वाला नहीं है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, इस तरह से हम लोगों ने ऑल इन वन वाली सीरीज का सारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कर लिया दोस्तों। बस आप लोग ऑल इन वन वाली सीरीज को अच्छे से रिवीजन कर लीजिए और मेरे द्वारा छोड़ा गया सेट वन और सेट टू का भी क्विक रिवीजन कर लीजिए दोस्तों, एक भी प्रश्न आपका छूटने वाला नहीं है, ठीक है। सेट वन और सेट टू मैंने अपलोड कर दिया था दोस्तों, उसका अच्छे से रिवीजन कीजिए। और ये साठ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आप लोगों को आज ऑल इन वन वाली सीरीज के माध्यम से प्रोवाइड किया, ये भी रिविजन कर लीजिए, ठीक है। आपका एक भी प्रश्न छूटने वाला नहीं है, ठीक है। तो इस प्रकार दोस्तों हम लोगों ने आज ऑल इन वन वाली सीरीज कंप्लीट कर लिया, जिसमें 60 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में पूछे जाने वाले हैं वो सारे कर लिया है। बस आप लोग सेट वन और सेट टू को क्विक रिवीजन कीजिए, ठीक है। सेट वन और सेट टू मैंने पहले ही अपलोड कर दिया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उसमें है दोस्तों। पहले सेट वन और सेट टू कंप्लीट कीजिए और एक बार आकर ये ऑल इन वन वाली सीरीज देख लीजिएगा, इसमें सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है दोस्तों, याद रखिएगा, ठीक है। सेट वन, सेट टू और ये ऑल इन वन वाली सीरीज का रिवीजन करके एग्जाम में जाइए दोस्तों, एक भी प्रश्न आपका छूटने वाला नहीं है। सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का कलेक्शन यही तीनों वीडियो में आप लोगों को दिया गया है दोस्तों। बस इन तीनों का रिवीजन कीजिए, आपका देखिएगा सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव बहुत अच्छा जाने वाला है दोस्तों। सब्जेक्टिव के लिए मैंने दोस्तों 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताया था जो आपके दो मार्क्स को कवर करेंगे, ठीक है। और बोलिएगा तो मैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का आप लोगों के सामने जिक्र कर दूंगा जो आपके सब्जेक्टिव में बहुत काम आने वाला है। देखिए सब्जेक्टिव में सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखिएगा दोस्तों, क्या? हरित क्रांति। क्या? हरित क्रांति, ये करके जाइएगा दोस्तों, छूटने वाला नहीं है। हरित क्रांति कब हुआ, कैसे हुआ, क्यों हुआ और उसका सकारात्मक प्रभाव क्या पड़ा, उसका नकारात्मक प्रभाव क्या हुआ, ये सब कर लीजिएगा। दूसरा कामराज योजना, उसके बाद आपातकाल, आपातकाल पूरा इंपॉर्टेंट दोस्तों। आपातकाल कब लागू किया गया, क्यों लागू किया गया, इससे क्या देखने को मिला, ये आपातकाल भी भर भर के पूछा जा सकता है दोस्तों, याद कर लीजिएगा, ठीक है। और कुछ इंपॉर्टेंट नाम जैसे सरदार वल्लभ भाई पटेल का क्या देन है, नेहरू जी का क्या देन है, डॉक्टर बी आर अंबेडकर का क्या देन है, ये सब थोड़ा सा कर लीजिएगा। राज्य पुनर्गठन आयोग से आप क्या समझते हैं, ये सब भी क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो ये सब सब्जेक्टिव में भी आप लोग रिवीजन कीजिए, आपका बहुत अच्छा जाने वाला है। बस ये लास्ट एग्जाम है, फाड़ के रख दीजिएगा, ठीक है। अगर दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को थोड़ी भी हेल्पफुल लगी तो please like, share and comment करके अपना फीडबैक देना ना भूले। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।